हेलो फ्रेंड्स, तो आ गए मैं एक और नई वीडियो के साथ। यार रैंक पुशिंग के एपिसोड नंबर 28 होने वाला है और मैं हर कमेंट रीड करता हूँ यार हर वीडियो का, और आप मुझे आप में से मतलब बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं यार कि लाइव क्यों नहीं करता मैं, और आखिरकार मैं लाइव कब करूँगा। तो मेरे को लाइव स्ट्रीम करने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, आज के आज मैं लाइव स्ट्रीम कर दूँ, लेकिन मैं जहाँ रहता हूँ उधर इंटरनेट स्पीड सही नहीं है, मतलब बहुत स्लो चलता है। आपने देखा ही होगा मेरे वीडियो में गेम ही सही से नहीं चलता यार, पिंग हाई जाता है, तो लाइव स्ट्रीम क्या खाक चलेगा। तो आगे चल के कभी देखेंगे, मतलब ट्राई करेंगे कभी करने का। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आज का पहला मैच और ये मेरा डेली मिशन वाला मैच था यार। आजकल तो मैं ज़्यादा गेम नहीं खेल रहा हूँ, बस आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए मैं गेम खेल रहा हूँ समझ लो। तो यहाँ पर एक बंदा देख लो, ये मेरे पे रश कर रहा था, मेरे को लग रहा था इसको मेरा लोकेशन नहीं पता है, लेकिन इस बंदे ने मेरे को देख लिया था। मैंने थोड़ा बहुत इसको डैमेज कर दिया था, तो फाइनली मैंने इस पर रश कर दिया था। मैक सेवन था मेरे पास, तो इस टाइम पे उसको मैंने लिटरली बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था यार। तो फिर से मैंने रश कर दिया और ये बंदा मतलब अच्छा खेल रहा था, थोड़ा मूवमेंट वगैरह दिखा तो रहा था यार, मतलब कवर छोड़ नहीं रहा था ये बंदा। फिर भी यहाँ पर उसको फिर से मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था और फाइनली इस वाले बंदे को मैंने उड़ा ही दिया आखिरकार, मतलब मैक्स सेवन से। अब इसी के साथ मेरा दो किल हो गया था। अब इधर ये मेरा डेली मिशन का मैच था यार, तो जैसे भी करके मेरे को इसको बुैया लेने निकालना था, भले ही मेरा किल ज़्यादा ना रहे तो चलेगा। तो यहाँ पर देखो यार, जोन के बाहर में दो बंदे आपस में फाइट कर रहे हैं। पहले जोन में तो आ जाते यार, उसके बाद फाइट करते। यहाँ पर एक बंदे को मैंने डैमेज किया, वो बंदा एलिमिनेट हो गया, दूसरे को डैमेज दिया, वो बंदा भी एलिमिनेट हो गया। मतलब अभी इतना ज़्यादा मेरे को गुस्सा आ रहा था यार। और इधर ही सभी जितने बंदे बचे थे, इधर ही सभी बंदे थे यार। यहाँ पर एक और बंदा आ गया था, यहाँ पर देखो इसके पास से शायद तक एम टेन था और मैं मैक्स सेवन से इसको बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था। और यहाँ पर मैं दो एच पी से बचा था भाई, अगर मेरे पास एच पी बूस्टर नहीं रहता तो मैं मर जाता। और पीछे से एक बंदा मेरे पे फायर किया, अच्छा हुआ ये बैट पकड़ा हुआ था मैं, उस पर लग गया, नहीं तो फिर यहाँ पर मैं मरने वाला था। मतलब जैसे तैसे भगवान भरोसे यहाँ पर मैं बच गया था समझ लो, क्योंकि उसका एक शॉट मेरे पेन में, पेन बोलता हूँ यार, बैट में लग गया था, मतलब मेरे पे लगता तो फिर मरने ही वाला था मैं। तो अभी बस एक ही बंदा बचा था यार, तो मैंने वीडियो का पार्ट थोड़ा सा कट कर दिया ताकि थोड़ा आपका टाइम बचा पाऊँ करके। तो यहाँ पर स्कैनर में वो बंदा मेरे को दिख गया था, तो मैं ब्रिज से अभी आगे की ओर जाने वाला था, तो मैंने ड्रम को पहले फोड़ दिया ताकि वो बंदा अचानक से मेरा ड्रम, मतलब ये मेरा तो नहीं है यार, यहाँ पर ब्रिज पे पड़ा है, उसको मतलब फोड़ ना दे और यहाँ पर मैं एलिमिनेट हो जाऊँगा फालतू का, इसलिए मैंने पहले ही फोड़ दिया उसको। तो ये वाला बंदा फाइनली मेरे को दिख गया था यार। यहाँ पर वो पेड़ के पीछे चला गया था, उसको मैंने मतलब डैमेज तो कर दिया था थोड़ा बहुत, और इस टाइम पे भी उसको एक दो शॉट मैंने लगा दिया था, लेकिन उसके पास वी एस एस था, तो अच्छा हुआ दो तीन शॉट मेरे को नहीं पड़ा उसका, नहीं तो मेरा हेल्थ बहुत ज़्यादा लो हो जाया रहता। अब यहाँ पर मेरे पास बहुत ज़्यादा नेट था यार, पाँच छः नेट था, तो फिर मैंने नेट करने स्टार्ट कर दिया। वो बंदे का दिमाग देखो भाई, उसने अपने आगे में वाल लगाया और पेड़ के पीछे जाकर छुप गया था। अब यहाँ पर मैं नेट करने ही वाला था यार, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा नेट था।
मेरे को लग रहा था इस वाले नेट से उसका किल आ जाएगा यार, लेकिन उसको बयानवे का ही डैमेज गया। तो एक नेट और एकदम परफेक्ट मारा मैंने, तो उस बंदे का फाइनली मेरे को किल मिल चुका था। और इसी के साथ इस वाले मैच में मेरे को चार किल के साथ बुइया मिला था यार। और जैसे तैसे करके डेली मिशन मेरे को मिल ही जाएगा पूरा प्लस, इतना मेरे को लग तो रहा था क्योंकि डैमेज वगैरह काफ़ी अच्छा दे दिया था मैंने बंदों को। तो इसमें फाइनली मेरे को छियालीस प्लस मिल गए थे, पूरा का पूरा प्लस मेरे को मिल गया था। तो बात करें हम इस वाले मैच की, तो इसमें मेरा अभी तक चार किल हो गया था और मेरे को छोड़कर अभी तीन ही बंदे और बच रहे थे। तो यहाँ पर राइट साइड में तो फाइट वगैरह चल रहा था यार। अभी इस मैच में मतलब मेरे को इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि क्या बताऊँ मैं, मेरा मतलब नेट थोड़ा यहाँ पर स्लो चल रहा था। अभी तो देखो यार डेढ़ सौ का पिंग जा रहा है, समझ लो हंड्रेड के ऊपर मतलब नीचे आने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो अचानक से पिंग हाई चला जाता है, अचानक से ठीक भी हो जाता है। यहाँ पर देखना भी क्या सीन होता है। एक बंदे को मैंने इतने में मतलब छः शॉट उसको मतलब मार दिया मैंने, लेकिन वो बंदा मरा नहीं क्योंकि मेरा पिंग हाई चला गया है। देखो रेड रेड हो गया है। तो इस टाइम पर मेरे को इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था यार कि क्या बताऊँ, मतलब लास्ट में आके ही इसको मतलब पिंग हाई जाना था समझ लो। तो वो भी मतलब ऐसे सिचुएशन पर जहाँ पर मैं मरने वाला हूँ उस टाइम पे पिंग हाई जाता है तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है यार। बाकी टाइम सही चलता है लेकिन ऐसे सिचुएशन में पिंग हाई जाता है तो ना, मैं बार बार बोल रहा हूँ वही बात कि गुस्सा आता है गुस्सा आता है, लेकिन लिटरली मेरे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था यार। तो अभी देखो लास्ट के दो ही बंदे और बचे और मैंने अपने आप को पैक करके जैसे तैसे बचा तो लिया था, मतलब पिंग सही हुआ थोड़ा बहुत, तो अभी मैं बाहर जाने वाला था। अभी देखो पचास साठ का पिंग मेरा चल रहा है। अब उम्मीद तो है इतना ही पिंग रहे यार। बंदा मतलब जैसे ही मैं बंदों से फाइट लेता हूँ मेरा पिंग अचानक से हाई चला जाता है, बाकी टाइम एकदम सही चलता है। अब बस ये वाला सीन मेरे को समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों होता है। पिंग हाई जा रहा है तो हरदम हाई जाना चाहिए ना यार। तो यहाँ पर एक बंदा था जिसको मैंने उड़ा दिया, इसको इतना ज़्यादा बॉडी शॉट मारा यार, लेकिन लास्ट में एक हेड पड़ गया तो मेरे को हेड शॉट के साथ किल मिल गया। अभी सामने में एक बंदा है, उसने स्काइलर से मेरा वाल तोड़ा, जैसे ही मेरा वाल टूटा तो उसको मैंने हेड रख दिया यार। और इस वाले मैच में मेरे को कितना किल आई थिंक तो पता नहीं यार, लास्ट में आपको देखने को मिल ही जाएगा, लेकिन बहुत किल है, पूरा प्लस लेने लायक है। बहुत ज़्यादा तो किल नहीं है लेकिन पूरा प्लस मिल जाएगा, इतना मेरे को पता था। तो फाइनली इसमें मेरे को छब्बीस प्लस मिल गए थे और किल देखते हैं यार, छः किल के साथ भैया मिला था समझ लो। तो बात करें हम इस वाले मैच की, तो इसमें मेरा अभी तक चार किल हो गए थे यार, और मेरे को छोड़कर अभी आठ बंदे और बचे से, मतलब अभी काफ़ी ज़्यादा बंदे अलाइव थे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा भी सर्वाइव करने के लिए इस टावर में चढ़ने वाला था और यहाँ से बंदों को मारने का ट्राई करूँगा। ऊपर की ओर मेरे को स्कैनर में एक बंदा दिख गया था और मेरे पास डबल कार नाइन्टी एट था यार, तो इस वाले बंदे को मैंने काफ़ी आसानी से उड़ा दिया था। अब सामने एक और बंदा दिख गया वहीं पर यार, उसको भी मैंने उड़ा दिया। मतलब क्या बोलूँ, अभी फ्री फ्री में मेरे को दो किल मिल गया। अब इस टाइम पे मेरे को एक और बंदा दिख गया यार, मेरे को लग रहा है इस वाले बंदे का नेट चला गया था क्योंकि एक ही जगह पे वो भाग रहा था ऐसा मेरे को लग रहा था। लेकिन अपने को क्या है, अपने को तो किल मिल गया समझ लो, और सात किल हो गया। मतलब देखते ही देखते इधर ही मैंने तीन किल कर दिया यार। तो डबल कार नाइन्टी एट भी ना सोलो में काफ़ी खतरनाक गन है, अगर आपको चलाना आ आ जाएगा ना तो बहुत अच्छा गन है यार। मैं मैं बहुत पहले चलाता था यार, अच्छा मतलब बहुत ज़्यादा चलाता था समझ लो दो तीन महीने पहले, लेकिन मैंने चलाना छोड़ दिया। अब यहाँ पर एक बंदा दिखा, पता नहीं कैसे मेरे इस पे मतलब स्विच कर रहा था ना नेट हाथ में आ जा रहा था। मैं मतलब ये वाला स्विच बटन यूज़ करता हूँ तो नेट को मैंने हाथ में ले लिया था, जिसके कारण वो बंदा बच गया यार। तो मेरे को इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि क्या बताऊँ। अब यहाँ पर डेंजर जोन आ गया है, तो आप जब भी टावर में बैठो ना तो जहाँ पर मैं बैठा हूँ अंदर में आकर हमेशा रहो। अगर इस वाले कंपाउंड से बाहर जाओगे तो आप रेड जोन से मतलब डेंजर जोन से फट भी सकते हो। पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ, एक बार मैं मर चुका था, मतलब यहाँ पर थोड़ा सा बाहर में था, तो मेरे को अभी डर इस बात का है वो बंदा मरे ना डेंजर जोन से, लेकिन फाइनली वो बंदा एलिमिनेट हो गया डेंजर जोन से। और उसका डेड बॉक्स आपको यहाँ पर पेटी बना हुआ दिख ही रहा होगा, थोड़ा थोड़ा दिख रहा है यार। तो अभी तो मेरा सात किल हो गया है, मेरे को छोड़कर अभी तीन बंदे और बचे हैं। तो इस टाइम पे मैं थोड़ा सा इधर उधर बंदों को ढूंढ रहा था, मेरे को कोई भी बंदा नहीं मिल रहा था यार। टावर से मैं नीचे उतर गया था काफ़ी देर पहले से ही। तो यहाँ पर ऊपर की ओर से मेरे को फायर आया, तो वो बंदा भी शायद तक कार 98 चला रहा था, लेकिन फिर भी मैंने रिस्क नहीं लिया, दो वाल लगा लिया। अब यहाँ पर मेरे से वाल नहीं लग रहा था यार, पता नहीं क्यों, जैसे तैसे करके लग गया वाल। तो यहाँ पर देखो वो बंदा एक शॉट उसको पड़ा, उसके बाद उसने वाल लगा लिया था आई थिंक, तो इसलिए बाकी का शॉट उसको लगा नहीं। तो जहाँ तक मेरे को लग रहा है वो वाला बंदा भी मतलब कार 98 ही चला रहा है, ऐसा मेरे को तो लग तो रहा था। तो यहाँ पर अभी इस वाले जो ऊपर में ना, इसको क्या बोलूँ यार मैं समझ में नहीं आ रहा है मेरे को। एकदम टॉप में बंदा था समझ लो, वहाँ पर दो बंदे आपस में फाइट कर रहे थे, क्योंकि एक बंदे के किल आया और एक बंदा मेरे को ऊपर में दिखा था यार, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि उधर दो बंदे आपस में फाइट कर रहे होंगे करके। तो यहाँ पर देखो एक बंदे को फाइनली एक ने उड़ा दिया था, मतलब कार 98 ही चला रहा था वो बंदा, मेरा शक एकदम सही निकला। तो यहाँ पर उस पर मैंने दो शॉट फायर किया भाई, उसके पेन में ही दोनों का दोनों मतलब शॉट मेरा जाकर लग गया, उसको एक भी शॉट मेरा कनेक्ट नहीं हुआ, लेकिन उसका शॉट एक शॉट मेरे को कनेक्ट हो गया था। अब मेरे को लग तो रहा था यार वो बंदा डबल कार 98 चला रहा है करके, लेकिन सिंगल भी हो सकता है, कोई पक्का बोल नहीं सकते, लेकिन डबल है यार, मतलब उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मेरे को उसने डैमेज कर दिया था जल्दी जल्दी करके। तो उसके पास भी डबल स्नाइपर है, तो ज़्यादा अभी हम रिस्क नहीं लेंगे, यहाँ तक आए हैं तो बुैया लेकर ही जाएंगे समझ लो। तो किल तो आराम से निकल गया है। इस वाले बंदे को उड़ाने के बाद मेरा आठ किल होने वाला है अगर उड़ा पाया तो। तो यहाँ पर भाई उसका दो साठ मेरे पेन में लग गया, पता नहीं कैसे, मतलब हेड लगना चाहिए था आई थिंक, तो जहाँ तक मेरे को लग रहा था, लेकिन उस बंदे के साथ पता नहीं क्या स्कैम हो गया या फिर थोड़ा सा ग्लिच हो रहा था समझ लो, इसलिए मेरे मतलब पेन में लगे जा रहा था उसका शॉट। अब वो बंदा इधर से इधर चला गया था भाई, पता नहीं कैसे, मेरे को पता ही नहीं चला, मेरे को लग रहा था वो राइट साइड में ही है। तो यहाँ पर मैंने उसको एक शॉट लगा दिया था, वो बंदा वाल लगा कर आई थिंक तो हील कर रहा है।
तो उसके पास भी डबल कार 98 है यार, तो मेरे पास भी है। तो फाइनली उस पर मैंने रश करने का सोच लिया है क्योंकि मेरे पास नेट था यार, लेकिन वो बंदा ओपन में आ गया था भाई। यहाँ पर दो शॉट उसको मारा, दोनों जाकर उसके पेन में ही लगा और यहाँ पर उसको एक शॉट मारा और दो शॉट मार के उड़ा दिया फाइनली। आई थिंक जहाँ तक मेरे को लग रहा है उसका स्विचिंग थोड़ा सा इधर उधर हुआ यार, मतलब बिगड़ा समझ लो, इसलिए मैंने उसको मार दिया काफ़ी आसानी से बेचारा, वरना मेरे को भी मार सकता था क्योंकि उसके पास भी डबल कार 98 था यार। उसका एक शॉट मेरे को लगा, लेकिन मेरा जल्दी जल्दी स्विच हो गया कार 98, तो मैंने जल्दी जल्दी उसको मार दिया। तो फाइनली इसमें मेरे को 8 किल के साथ बुइया मिल चुका था यार। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।